Welcome to AJITKr. आज के इस वीडियो में हम लोग discount nikalna सीखेंगे, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन है, एक वस्तु है जिसका दाम है नौ सौ रुपये और उस पर पच्चीस प्रतिशत का छूट चल रहा है। तो पच्चीस प्रतिशत छूट करने के बाद इस वस्तु का दाम कितने रुपए होगा ये हमें निकालना है। कैसे निकालेंगे? तो देखिए यहाँ पर वस्तु का दाम कितना रुपया दिया है, तो यहाँ पर वस्तु का दाम दिया है नौ सौ रुपये और इस पर क्या है, देखिए यहाँ पर पच्चीस प्रतिशत का छूट चल रहा है। तो यहाँ पर इसके गुना में हम क्या करेंगे, पच्चीस प्रतिशत को लिख लेंगे। यहाँ पर क्या है, पच्चीस प्रतिशत का छूट। तो देखिए यहाँ पर क्या है, नौ सौ है, तो यहाँ पर हम नौ सौ को लिखेंगे। इसके गुना में क्या है, पच्चीस, तो यहाँ पर हम पच्चीस को लिखेंगे। और देखिए यहाँ पर है प्रतिशत, तो इस प्रतिशत को हम यहाँ पर से हटाएंगे तो इसके नीचे में कितना आ जाएगा, तो इसके नीचे में आ जाएगा एक सौ। अब देखिए यहाँ पर जो कटने वाला संख्या होगा उसे हम काट लेंगे। तो यहाँ पर दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कट जाएगा। इसके बाद पच्चीस का गुना नौ में कर लेंगे तो पच्चीस नमा हो जाएगा यहाँ पर दो सौ पच्चीस रुपये। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर आ गया discount पच्चीस प्रतिशत दो सौ पच्चीस रुपये। तो देखिए यहाँ पर दो सौ पच्चीस रुपये discount करने के बाद इस वस्तु का दाम कितने रुपए होगा, तो चलिए इसे हम निकालते हैं। तो देखिए यहाँ पर वस्तु का दाम दिया है नौ सौ रुपये और इस पर पच्चीस प्रतिशत यानी कि दो सौ पच्चीस रुपये का discount मिल रहा है। तो दो सौ पच्चीस को हम घटा देंगे। तो देखिए घटाने के बाद कितना आ जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा छः सौ पचहत्तर रुपये। तो पच्चीस प्रतिशत discount करने के बाद इस वस्तु का दाम हो जाएगा छः सौ पचहत्तर रुपये। सेकेंड क्वेश्चन, तो देखिए यहाँ पर एक वस्तु है जिसका दाम है तीन सौ साठ रुपये और इस पर पंद्रह प्रतिशत का छूट चल रहा है। तो पंद्रह प्रतिशत छूट करने के बाद इस वस्तु का दाम कितने रुपए होगा ये हमें निकालना है। कैसे निकालेंगे, तो देखिए यहाँ पर वस्तु का दाम कितना है तीन सौ साठ रुपये, तो यहाँ पर हम तीन सौ साठ को लिखेंगे और देखिए इस पर पंद्रह प्रतिशत का छूट चल रहा है तो यहाँ पर इसके गुना में हम पंद्रह को लिखेंगे और यहाँ पर से हम क्या करेंगे, प्रतिशत को हटा देंगे। तो इधर से प्रतिशत को हटाएंगे तो इसके नीचे में एक सौ चलाएगा। अब देखिए यहाँ पर जो कटने वाला संख्या उसे हम काट लेंगे तो एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट जाएगा, ये पाँच से कट जाएगा, पाँच दूना दस, पाँच तिया पंद्रह। इसके बाद ये दो से कट जाएगा, दो एक कम दो, और इसे दो से काटेंगे तो अठारह आ जाएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पर अब नहीं कटेगा तो अठारह का गुना तीन में करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा चौवन। तो यहाँ पर देखिए क्या होगा, चौवन रुपया का छूट मिल जाएगा। तो चौवन रुपया छूट करने के बाद यानी कि पंद्रह प्रतिशत छूट करने के बाद इस वस्तु का दाम कितना होगा, तो देखिए यहाँ पर वस्तु का दाम दिया है तीन सौ साठ रुपये और इस पर चौवन रुपये का छूट मिल रहा है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसमें से चौवन को घटा लेंगे। तो चौवन को घटाने के बाद आ जाएगा तीन सौ छः रुपये। तो देखिए यह वस्तु हमें तीन सौ छः रुपये में मिल जाएगा डिस्काउंट करने के बाद। तो यदि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।